हेलो दोस्तों, नमस्कार। Myself Ranveer Jakhar, team chemistry CLC Sikar. बेटा जी आज अपन बात कर रहे हैं minor test series for JEE mains 2022, जिसमें अपने टॉपिक रखा है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नोमेनक्लेचर आइसोमेरिज्म जीओसी, माइनर आपका 2 है। ठीक है, चलो बात करते हैं वन बाय वन सवाल। तो देखिएगा बेटा जी, सेक्शन ए में अगर अपन बात करें तो करेक्ट पी के बी पूछा गया है। ठीक है, यानी कि अगर अपन बात करें, अगर अपने को क्या दे रखा हो, केबी दे रखा है, केबी इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब एंटी लॉग यानी कि पी के बी क्या हो जाएगा दोस्तों, डिक्रीज हो जाएगा, यानी कि बेसिक स्ट्रेंथ का ठीक उल्टा अपने से पूछा गया है। तो बेसिक स्ट्रेंथ देख लो, उसका ठीक उल्टा कर दो। फिर अपने बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है, सबसे पहले अमोनिया दे रखा है, 3 डिग्री दे रखा है, 2 डिग्री दे रखा है और 1 डिग्री दे रखा है। अब कोई मीडियम नहीं दिया होता, जब कोई मीडियम नहीं दिया होता तो अपन क्या मानते हैं, सॉल्वेंट इफेक्ट लगाते हैं, यानी कि पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट ही मानते हैं, हमेशा एक्वस सॉल्यूशन ही मानते हैं। और एक्वस सॉल्यूशन में अगर सी एस थ्री दे रखा है तो अपने क्या देखते हैं, 2 डिग्री का सबसे ज्यादा, फिर 1 डिग्री, फिर 3 डिग्री और 0, यानी कि 21-30 का इस्तेमाल करते हैं। और अगर इथाइल दे रखा हो तो अपने किसका इस्तेमाल करते हैं, 23-10 का इस्तेमाल करते हैं। ये किसके लिए है, इथाइल अगर लगा है तो, और ये किसके लिए है दोस्तों, मिथाइल लगा है तो। ठीक है, अब अगर गैसीय स्टेट में अपने से गैसीय फेज में अगर अपना से पूछता तो वो लिख कर देता कि गैसीय फेज में करेक्ट ऑर्डर है या नहीं है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, ये अब अपने को कोई सॉल्वेंट नहीं लिखा है तो अपने क्या मानेंगे, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट इफेक्ट मानेंगे। ठीक है, तो सबसे ज्यादा की अगर अपन बात करें तो देख लो दोस्तों कौन सा राइट है कौन सा इनकरेक्ट है। तो पीकेबी यानी कि बेसिक स्ट्रेंथ का ठीक उल्टा, तो सबसे ज्यादा किसकी होगी दोस्तों, सी एस थ्री दे रखा है तो 2 डिग्री की सबसे ज्यादा होनी चाहिए थी बेसिक स्ट्रेंथ, यानी कि उल्टे इफेक्ट की बात करें तो ये तो पीकेबी पूछा है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो केबी देख लो पहले, ठीक है, उसका उल्टा कर देना, बेसिक स्ट्रेंथ का उल्टा क्या आ जाएगा, पीकेबी। तो सबसे ज्यादा लास्ट में यानी कि कौन आना चाहिए था, 2 डिग्री, लेकिन यहाँ पे 1 डिग्री आ रहा है, इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं हो सकता। दूसरे की अगर अपन बात करें तो दोस्तों देख लो इथाइल दे दिया, और इथाइल में सबसे ज्यादा क्या होता है, 2 degree, 3 degree, 1 degree, 0 degree. 0 का मतलब अमोनिया, यानी कि देखो ये कौन सा है 2 डिग्री, ये कौन सा है 3 डिग्री, ये कौन सा है 1 डिग्री और ये कौन सा है 0। इसका मतलब ये सही बैठ रहा है, ये बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है और ये बेसिक स्ट्रेंथ का उल्टा यानी कि पीकेबी का, इसका मतलब सेकंड आंसर क्या है, राइट है। इन दोनों में से अगर अपन बात करें तो दोस्तों बेसिक स्ट्रेंथ की किसकी ज्यादा है, इसका lone pair of electron conjugation में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका lone pair of electron conjugation में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, तो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा है, तो पीकेबी किसकी ज्यादा होगी, इसकी ज्यादा होगी, यानी कि उल्टा करना है। इन दोनों में से बात करें तो दोस्तों बेसिक स्ट्रेंथ इसकी ज्यादा है तो पीकेबी किसकी ज्यादा होगी, इसकी। ठीक है, तो इसका मतलब कौन सा राइट आंसर हो गया, सेकंड। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर 2 क्या दे रखा है दोस्तों, ये पूछा गया है कि विच इज करेक्ट स्टेटमेंट, यानी कि सही कथन कौन सा है।
इनमें से आइडेंटिफाई करना है। ये अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, R O R is nucleophile. ये अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ईथर दे रखा है, और ईथर कैसा होता है, एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव करता है। तो सही बात बोल रहा है दोस्तों, यानी कि ये अपना lone pair of electron donate कर सकता है, लुईस बेस है ये। फिर अगर अपन बात करें तो ये क्या कर रहा है, aldehyde act as electrophile as well as nucleophile. Yes, ये भी बात सही है दोस्तों, यानी कि एल्डिहाइड की अगर अपन बात करें, यानी कि कार्बोनिल कंपाउंड की अगर अपन बात करें तो इसके पास न्यूक्लियोफाइल की तरह भी बिहेव कर सकता है, यानी कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ये किसी के ऊपर क्या कर सकता है दोस्तों, अटैक कर सकता है। तो ये न्यूक्लियोफाइल हो गया, और कोई इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों, मान लो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आपको दे रखा है तो ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक आ सकता है। तो इसका मतलब ये as a electrophile as a nucleophile दोनों की तरह बिहेव करता है। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, राइट है। फिर इन दोनों से बात करें तो दोस्तों क्या है, Cl पॉजिटिव क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, सही बात है। C NO2 positive electrophile है, लेकिन ये अल्कोहल इलेक्ट्रोफाइल नहीं है दोस्तों, कैसा है, न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा। ये क्या हो गया दोस्तों, इनकरेक्ट हो गया। तो इसका मतलब ए और बी आपका राइट है, ए और बी आपका राइट है। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर की ओर इशारा कर रहा है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने पास सवाल कौन सा है, थर्ड सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों, ये पूछा गया है hydrogenation, heat of hydrogenation, H O H पूछी गई है दोस्तों। एच ओ एच आपको पता है दोस्तों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ पाई बॉन्ड के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है स्टेबिलिटी के। If number of double bond same है तो क्या कर देते हैं दोस्तों, उसका उल्टा कर देते हैं। अब अपने स्टेबिलिटी देख लो, स्टेबिलिटी का उल्टा क्या कर दो दोस्तों, हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन। ठीक है, हाइड्रोजिनेशन, हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन किसको बोलते हैं दोस्तों, यानी कि ये डबल बॉन्ड दे रखा है, इसमें क्या करवा देते हैं अपन, H2 का एडिशन करवा देते हैं निकल प्लेटिनम प्लेडियम की प्रेजेंस में। क्या हो जाता है दोस्तों, ये सिन एडिशन होता है, यानी कि ये निकल प्लेटिनम प्लेडियम का पाउडर या फिर रोड यहाँ पे H, H2 पास करवाते हैं, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये फॉर्मेशन हो जाएगा, है ना। Four member cyclic transition state का फॉर्मेशन होता है, four member cyclic transition state का फॉर्मेशन होता है, सिन एडिशन होता है। और यहाँ से जो एनर्जी यानी कि H2 के एडिशन से जो एनर्जी निकलती है उसको अपन क्या बोलते हैं, HOH। और ये कैसी होती है दोस्तों, नेगेटिव में। जिस एल्कीन की स्टेबिलिटी क्या होगी दोस्तों, मिनिमम होगी, इसका मतलब वो जल्दी ब्रेक होगी, और जल्दी ब्रेक होगी तो इसका मतलब वो हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन क्या देगी, ज्यादा देगी। ठीक है, तो अपन देख लो दोस्तों स्टेबिलिटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल कर देंगे। सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी है, इसमें देखो टू पाई बॉन्ड है, इसमें भी टू पाई बॉन्ड है, इसमें भी टू पाई बॉन्ड है, इसमें देखो pi sigma pi sigma pi, इसका मतलब इसमें कॉन्जुगेशन है। इसकी बात करें तो पाई सिग्मा पाई, इसमें भी कॉन्जुगेशन है, लेकिन वाव ये कैसी हो गई दोस्तों, four pi electron anti aromatic हो गई। देखो इसमें कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, प्लेनर है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, तो क्या हो गई ये? एंटी एरोमेटिक हो गई। फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन हो गए इसमें, क्या हो गए? Four pi electron, four n pi electron rule को फॉलो करती हैं, यानी कि ये कैसी हैं? एंटी एरोमेटिक है, और एंटी एरोमेटिक लिस्ट स्टेबल होती है, इसका मतलब इसकी एच ओ एच की वैल्यू सबसे ज्यादा होगी। यहाँ पे बात करें तो देखो पाई सिग्मा सिग्मा पाई, इसका मतलब इसमें किसी प्रकार का कोई कॉन्जुगेशन नहीं है, तो स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी आएगी दोस्तों? एक्स की। उसके बाद में किस कौन आएगा? जेड, और उसके बाद में वाई। अब अपने ये तो क्या है? स्टेबिलिटी है। अपने क्या पूछा गया है? एच ओ एच, उल्टा कर दो दोस्तों, वाई की सबसे ज्यादा, उसके बाद में जेड की, उसके बाद में एक्स की, इसका मतलब कौन आ जाएगा? सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है? फोर्थ नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों? करेक्ट एसिडिक ऑर्डर पूछा गया है, जो भी अपने को दे रखा है। एसिडिक स्ट्रेंथ पूछी गई है, chloroform is more acid than fluoroform, इसका मतलब ये गलत है। एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसकी होती है दोस्तों? क्लोरोफॉर्म की होती है, यानी कि इन दोनों में कंपेयर करें तो, क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस के, कॉन्जुगेटेड बेस की दोस्तों स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी, यानी कि ये H निकलने के बाद में जो बनता है उसको अपन क्या बोलते हैं? कॉन्जुगेटेड बेस बोला जाता है। और कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी, इसका मतलब एसिड उतना ही क्या मिलेगा दोस्तों? स्ट्रॉन्ग मिलेगा। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो इसमें वेकेंट ऑर्बिटल है, इसको क्या मिल जाएगी दोस्तों? बीवी मिल जाएगी। बीवी का मतलब बैक बॉन्डिंग, और बीवी मिल जाएगी तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी? इंक्रीज। और यहाँ पे बीवी नहीं मिल सकती, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये लोन पेयर नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करेंगे दोस्तों? रिपल्शन करेंगे। रिपल्शन करेंगे तो स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा हुई? सी सी एल थ्री नेगेटिव की ज्यादा हुई, इसका मतलब ये गलत हो गया दोस्तों। आगे बढ़ो, Up to down in up to down move करने पर दोस्तों एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होती है? इंक्रीज होती है, ठीक है। यानी कि हाइड्रा एसिड एक एसिडिक ऐसी एसिडिक स्ट्रेंथ है जो पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट और अप टू डाउन मूव करने पर एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है, ठीक है। लेफ्ट टू राइट की बात करें तो ईएन के अकॉर्डिंग और अप टू डाउन मूव करने पर साइज के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड हाइड्रा एसिड में कौन होता है? एच आई, ठीक है। और सबसे वीक कौन सा हो गया? एच एफ। इसका मतलब कौन सा आ जाएगा? ये राइट है। इसके बाद में बात करें तो दोस्तों ओहो ये गलत हो गया, क्यों? क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करता है दोस्तों? प्लस वाले डिक्रीज करते हैं, माइनस वाले इंक्रीज करते हैं, तो formic acid is more acid than acetic acid, तो ये इनकरेक्ट हो गया। फिनोल और वाटर में से बात करें तो दोस्तों सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी हो गई? फिनोल की। इसका मतलब ये भी क्या है? राइट है। क्यों? क्योंकि फिनोल अच्छा एसिड है, एच जल्दी निकलने के बाद में क्या बना लेगा दोस्तों? एच निकलने के बाद में फिनोक्साइड आयन बनेगा, और फिनोक्साइड आयन में रेजोनेंस है और रेजोनेंस के कारण ये क्या है दोस्तों, स्टेबल है, ठीक है। और उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, मेथेनॉल का, उसके बाद में वाटर का, उसके बाद में एक्सेप्ट मेथेनॉल अदर अल्कोहल, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, ट्रिपल बॉन्ड, उसके बाद में कौन आता है, अमोनिया, उसके बाद में कौन आती है दोस्तों, एल्कीन, उसके बाद में नंबर आता है दोस्तों एल्केन का, ठीक है। ये किसके अकॉर्डिंग है दोस्तों, ईएन के अकॉर्डिंग है। Methanol is more acid than water, ठीक है। इसकी के ए की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, ज्यादा होती है, तो इसका मतलब बी और डी राइट है, और बी और डी किसमें है दोस्तों, थर्ड आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर फाइव अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है order of bond length. Bond length का ऑर्डर अपने से पूछा गया है, तो देख लो एक्स और वाई में से बॉन्ड लेंथ की अगर अपन बात करें तो कॉन्जुगेशन, कॉन्जुगेशन और हाइपर कॉन्जुगेशन के कारण सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर आ जाते हैं, जिसके कारण डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो जाती है और सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो यहां देखिए दोस्तों NO2 किसका काम करेगा, माइनस एम का काम करेगा। यहां पे डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, इसका मतलब यहां कॉन्जुगेशन होगा, कॉन्जुगेशन होगा ना, यानी कि माइनस एम इफेक्ट किसको बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम और नेक्स्ट एटम के बीच में मल्टीपल बॉन्ड हो, यानी कि कॉन्जुगेटेड सिस्टम बेंजीन से अच्छा कॉन्जुगेटेड और कौन होगा दोस्तों, ठीक है। तो ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम और नेक्स्ट एटम के बीच में क्या हो, मल्टीपल बॉन्ड हो, अटैच एटम से नेक्स्ट एटम की ईएन ज्यादा हो, उसे क्या बोलते हैं, माइनस एम इफेक्ट बोला जाता है, मेसोमेरिक इफेक्ट नेगेटिव वाला। तो ये कॉन्जुगेशन कर रहा है तो इसमें सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर आ रहे हैं। यहाँ पे देखो NO2 conjugation तो यही करना चाहता है, लेकिन इसके दुश्मन बहुत हैं दोस्तों। ये CH3, CH3 और NO2 आपस में बल्कि ग्रुप हो गए और ये एक दूसरे को क्या करेंगे दोस्तों, रिपल्शन करेंगे। रिपल्शन करने के कारण क्या हो जाएगा, NO2 rotate होने लग जाएगा। रोटेट होगा तो ये आउट ऑफ प्लेन हो जाएगा और आउट ऑफ प्लेन होने के कारण रिंग के साथ में क्रॉस कॉन्जुगेशन नहीं कर पाएगा। अब ये इसके साथ में कॉन्जुगेशन नहीं कर पाएगा, इसलिए इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी दोस्तों, बड़ी रहेगी। क्यों? क्योंकि सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर नहीं आने देगा। इसे क्या बोलते हैं, एस I R effect बोला जाता है। तो एस I R effect के कारण क्या हो जाती है दोस्तों, वाई में सिंगल बॉन्ड ही रहता है और इसमें मल्टीपल बॉन्ड आ जाता है, यानी कि डबल बॉन्ड के करेक्टर आएंगे, इसलिए एक्स की छोटी हो गई, वाई की क्या हो गई दोस्तों, बड़ी रहेगी, ठीक है। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, वाई की ज्यादा और एक्स की छोटी, ठीक है। बॉन्ड लेंथ अपने से पूछा गया था। आगे नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को सवाल दे रखा है दोस्तों सिक्स नंबर। देखिएगा सवाल क्या कह रहा है, which compound show geo GI geometrical isomerism. GI GI के लिए आपको पता है दोस्तों कंडीशन, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन परसेंट होना चाहिए। सेकंड कंडीशन रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन से अटैच ग्रुप क्या होने चाहिए दोस्तों, डिफरेंट होने चाहिए, यानी कि सिंगल कार्बन से अटैच दोनों ग्रुप क्या होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए और सेम प्लेन में होने चाहिए। यही कहानी जीआई की कहती है। सिनेमिक एसिड आपको पता है दोस्तों, सीने में हो एसिड उसे क्या बोला जाता है, सिनेमिक एसिड, यानी कि P H C H double bond C H और क्या आ जाएगा सी डब्ल्यू एच। देखो ये जीआई शो करता है, इसका मतलब सिनेमिक एसिड जीआई शो करता है।
एक्राइल एल्डिहाइड, एक्राइल कब यूज करते हैं? टोटल नंबर ऑफ कार्बन क्या हो दोस्तों? थ्री हो, और फर्स्ट नंबर पे मेन फंक्शनल ग्रुप हो और सेकंड नंबर पे क्या हो? डबल बॉन्ड हो, यानी कि टोटल नंबर ऑफ कार्बन थ्री हो, सेकंड नंबर पे डबल बॉन्ड हो, फर्स्ट नंबर पे कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप हो, उसे क्या बोलते हैं? एक्राइल। और एल्डिहाइड के लिए एल्डिहाइड। क्या ये जीआई शो करता है? नहीं कर सकता। इसके हालात ऐसे हैं कि ये कुछ कर नहीं सकती। Malic acid, malic acid apple में मिलता है दोस्तों। मेलिक एसिड आपको पता है सी एच, यहाँ पे क्या आ जाएगा? O H, C H two और सी डबल ओ एच और यहाँ पे सी डबल ओ एच, इसको बोलते हैं मेलिक एसिड। ये दोस्तों ओ आई शो कर सकता है लेकिन जी आई कदापि शो नहीं कर सकता। तो हटा सावन की घटा, इसको हटा दो, इसको हटा दो। Pyruvic acid, pyruvic acid glycolysis cycle में बनता है दोस्तों, यानी कि अपन बात करें पायरुविक एसिड इसको बोलते हैं, क्या बोला जाता है? Pyruvic acid. क्या ये जीआई शो कर सकता है? नहीं कर सकता दोस्तों, तो इसका मतलब इसको भी हटा दो। उसके बाद में क्या दे दिया? ये दे रखा है बीटा पेंटाइलिन, पेंटाइलिन यानी कि पेंटीन, ठीक है, one two three four five, alpha ये है, बीटा ये है, यानी कि बीटा पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच, इसका मतलब ये भी जीआई शो करती है। तो कौन जीआई शो करेगी दोस्तों? ए और ई, इसका आंसर आ जाएगा। यस नो? चलो इसी कड़ी में आगे बढ़े। सवाल नंबर ये अपने को दे रखा है दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल है, how many stereo isomer is are possible, ठीक है। तो कितने आइसोमर यानी कि एसआई की बात हो रही है, तो देखिए पहले तो ये मॉलिक्यूल कैसा है, सिमेट्रिकल या एसिमेट्रिकल, आपको इसकी शक्ल देखने पे नजर आ रहा होगा कि ये कैसा है, एसिमेट्रिकल नजर आ रहा है, क्योंकि टर्मिनल एंड डिफरेंट है, यहाँ पे सी एस थ्री है, यहाँ पे कुछ और लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये सिमेट्रिकल नहीं है, एसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है। फिर देखते हैं कि इसमें कायरल कार्बन है या डबल बॉन्ड है जो जीआई शो करेगा। क्यों? क्योंकि स्टीरियो आइसोमर एसआई में दोनों ही आएंगे, जीआई और ओआई। ये डबल बॉन्ड जीआई शो करता है, ये डबल बॉन्ड जीआई शो करता है, क्या नहीं कर सकता? क्यों? क्योंकि GI in cycloalkene due to double bond, उसके लिए मिनिमम आपको कितने कार्बन चाहिए, एट मेंबर रिंग होनी चाहिए, ठीक है। एट मेंबर से लेस अगर साइक्लोएल्कीन है तो वो जीआई शो नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि इसकी transposition more bond angle strain के कारण क्या होती है, लिस्टेबल होती है, ठीक है। तो देख लो दोस्तों, ये नहीं कर सकती, लेकिन इसके पास देखो कायरल है, यस कनो, कायरल है, यानी कि C H two, C H two बराबर है, लेकिन इधर गए पंखुड़ी, यानी कि double bond S P two hybrid carbon, इधर एस पी थ्री, इसका मतलब ये कायरल हो गया। ये डबल बॉन्ड जीआई शो करता है, इसमें कायरल नहीं हो सकता। ये कायरल है क्या? जी हाँ, ये कायरल है, इसका मतलब टू कायरल है और टू जीआई है, तो total N is equal to कितना हो गया दोस्तों, फोर हो गया। एसआई के लिए, एसिमेट्रिकल के लिए फॉर्मूला लगा दो, टू की पावर कितना आ जाएगा, फोर, कितना आंसर आ जाएगा दोस्तों, two into two into two into two, यानी कि सिक्सटीन आंसर आ जाएगा। यस, नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल दे दिया आपने को, एट नंबर सवाल।
ये अपने को क्या दे रखा है, कोई मोलिकुलर फॉर्मूला दे रखा है सी फाइव एच टेन, ठीक है। सी फाइव एच टेन के लिए एक्स अपने को दे रखा है total number of possible structural isomers, ठीक है। और फिर कह रहा है कि उन टोटल आइसोमर्स में से जो आपने स्ट्रक्चरल आइसोमर बनाए उनमें से कितने कमीने ऐसे हैं जो जीआई शो करते हैं और कितने नहीं करते, ठीक है। जब कितने करते हैं निकाल लेंगे तो नहीं करते अपने आप बच जाएँगे। चलो देखो स्ट्रक्चरल आइसोमर की बात करें तो इसमें से सबसे पहले तो आप क्या निकालो, डीयू निकालो। सी फाइव एच टेन आपको दे रखा है तो डीयू इसकी कितनी आ गई दोस्तों, डीयू की अगर अपन बात करें तो आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हो, यानी कि सी एक्स और एच वाई। डीयू निकालने के लिए क्या होता है, x plus one minus Y by two, minus Y by two, ये डीयू के लिए फॉर्मूला होता है। यानी कि कितना आ जाएगा, five plus one, five plus one, ठीक है, और माइनस टेन बाई टू कितना आ गया दोस्तों, बात करें तो वन आ गई, डीयू वन आ गई। इसका मतलब डीयू वन आने का मतलब क्या है कि इसमें क्या हो सकता है दोस्तों, वन डबल बॉन्ड हो सकता है या फिर वन रिंग हो सकती है, वन डबल बॉन्ड हो सकता है, वन रिंग हो सकती है। बनाकर देख लो दोस्तों क्या बनाएँगे, फाइव कार्बन अपने को दे रखे हैं, one two three four five, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो। फिर अपन क्या लगा सकते हैं दोस्तों, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो, यस करो। फिर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ डबल बॉन्ड लगाएँगे तो वापस यही बन जाएगी, इसका मतलब इसकी दो ही बनाई जा सकती है। अब अपने इसकी पंखुड़ी निकालते हैं, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो, यहाँ पंखुड़ी लगा दो। फिर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये यहाँ कर दो और यहाँ पे डबल बॉन्ड कर दो, बहुत बढ़िया। फिर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये कर दिया, यहाँ डबल बॉन्ड रखा और इस पंखुड़ी को यहाँ कर दिया, देखो अलग मिल गया, ठीक है। फिर आप क्या कर सकते हो, फिर आप ये कर सकते हो कि इसको गिन सकते हो, ठीक है, क्या कर सकते हो भला, इसको गिना जा सकता है। फिर अगर अपन बात करें तो देखो रिंग वाले की बात कर लें, फाइव मेंबर बना सकते हो, कितनी बना सकते हो दोस्तों, फोर मेंबर रिंग बना सकते हो। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, थ्री मेंबर रिंग बना सकते हो। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, थ्री मेंबर रिंग, दो पंखुड़ियाँ अलग अलग कर सकते हो। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, कुछ ऐसा कर सकते हो, ठीक है। कितनी हो गई दोस्तों, one two three four five six seven eight nine ten, ten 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 ten, ठीक है। तो कितना आ जाएगा दोस्तों, टेन। टेन एक ही ऑप्शन में, इसका मतलब वो ऑप्शन मिलेगा अपने को। फिर पूछा गया है कि कितने कमीने ऐसे हैं जो जीआई शो करते हैं, तो जीआई के लिए कंडीशन अप्लाई, ये जीआई शो करता है नहीं करता, ये करता है, ये जीआई शो करता है नहीं करता, ये जीआई शो करता है नहीं करता, क्यों, क्योंकि ये मिथाइल मिथाइल सेम हो गया। ये जीआई शो करता है नहीं करता, ये नहीं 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 नहीं, ये करता है, क्यों, क्योंकि एच और सी एच थ्री दोनों अलग अलग हो गए। तो दो लोग ऐसे हैं जो जीआई शो करेंगे, तो इसका मतलब आंसर कौन सा मिल गया है अपनों को, फर्स्ट आंसर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों अपने को, नाइन नंबर सवाल।
Which is correct statement की बात हो रही है दोस्तों, कौन सा सत्य घटना पर आधारित है, इसका बारे में पूछा गया कि क्या ये होमोलोगस है? ना ना ना, सेम फैमिली से बिलोंग करना चाहिए, उसको बोलते हैं समजातीय, यानी कि होमोलोगस सीरीज। यानी कि ये तो क्या है, एरोमेटिक अल्कोहल है और ये एलिफेटिक हो गया, तो दोनों की फैमिली अलग अलग हो गई, इसका मतलब ये क्या नहीं हो सकता दोस्तों, होमोलोगस नहीं हो सकता। दूसरी अगर अपन बात करें तो ये देखो, ये क्या है, होमोलोगस है, ये कैसा है दोस्तों 2 डिग्री, और ये कैसा है 3 डिग्री, ये भी होमोलोगस नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। फिर अगर अपन बात करें तो ये दे दिया H two N two, H two N two का मतलब क्या हो गया दोस्तों, एन डबल बॉन्ड एन, यानी कि डाई एजो कंपाउंड हो गया, और ये जी आई शो करता है। डाई एजो मीथेन की अगर अपन बात करें तो यानी कि यहाँ क्या लगा दिया दोस्तों, सी एस थ्री, और यहाँ पे भी क्या लगा दिया दोस्तों, सी एस थ्री, इसका मतलब ये भी लोन पेयर, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर दोनों डिफरेंट, इसका मतलब ये भी जी आई शो करता है, तो इसका मतलब सी स्टेटमेंट सही है। ये क्या दे रखा है दोस्तों, पायरुल, पायरुवो नाइट्राइल दे दिया, ठीक है, ये जी आई शो करता है क्या, पायरुविक एसिड आपको पता है दोस्तों, पायरुविक एसिड आपको पता है, ठीक है, तो पायरुव ये हो गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या लगा दो दोस्तों, सी एन लगा दो, तो क्या बन जाएगा, नाइट्राइल। तो क्या ये शो करेगा, नहीं कर सकता जी आई शो, इसका मतलब कौन सा answer, only on C answer आएगा, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो कौन सा सवाल दे रखा है, 10 नंबर सवाल, the most stable conformer of 3 bromobutane two, uh, two ol, ठीक है, ये दे रखा है दोस्तों, butane C S three C H C H, और यहाँ पे क्या दे दिया सी एस थ्री, दो नंबर पे आपको ओ एच लगाना है, 3 नंबर पे आपको फ्लोरीन लगाना है, ये आपका अल्फा है, ये बीटा है, ठीक है, अल्फा बीटा यानी कि इसका कन्फॉर्मर आप बना सकते हो, अल्फा मैंने उसको माना है, फ्रंट वाले कार्बन को, बैक साइड वाले कार्बन को आपने बीटा माना है, तो फ्रंट वाले कार्बन इसकी दो फॉर्म बना सकते हो, एक तो गाउच फॉर्म और एक एंटी सेगर्ड। गाउच फॉर्म अपन बनाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, कुछ ऐसी कंडीशन रहेगी, यानी कि इसका स्टेबल कन्फर्मर की बात करें तो Gauche form is more stable, क्यों, क्योंकि गाउच फॉर्म में क्या होगी दोस्तों, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपने सी एस थ्री रख दिया, यहाँ पे आपने क्या रख दिया दोस्तों, ओ एच, यहाँ पे आपने क्या रखा है दोस्तों, एच। अब इसका अगर फॉर्म बनाएंगे तो आप क्या बना सकते हो दोस्तों, ये फ्लोरीन है, यहाँ पे क्या लगा सकते हो, फ्लोरीन, यहाँ पे आप क्या लगा सकते हो, सी एस थ्री, और यहाँ पे आप क्या लगा सकते हो, एच। ये कौन सी फॉर्म है दोस्तों, गाउच। एंटी सेगर्ड अगर आप बनाओगे तो यहाँ पे C S three, C S three, C S three एक दूसरे के क्या मिलेंगे दोस्तों, अपोजिट में मिलेंगे, यानी कि यहाँ पे आपने क्या लगा दिया, सी एस थ्री, तो यहाँ पे क्या रहेगा, सी एस थ्री, यहाँ पे ओ एच रहा तो यहाँ पे क्या रहेगा, फ्लोरीन रहेगा, ठीक है। ये एच और एच, ये क्या है, एंटी सेगर्ड है, और ये कौन सी है दोस्तों, गाउच फॉर्म, जिसको प्यार से क्या बोल सकते हैं, गोचे फॉर्म।
है ना, ये स्टेबल है दोस्तों। क्यों भला? ड्यू टू इंटर या intra, intra molecular hydrogen bonding, yes no, intra molecular hydrogen bonding के कारण इसमें क्या आ जाती है, एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आ जाती है, इसलिए gauche form is more stable than other, ठीक है। उसके बाद में कौन आ जाएगी, एंटी, उसके बाद में आशिक बनाया आपने यानी कि पार्शियली, ठीक है, आंशिक, और उसके बाद में कौन आएगा, फुली। फुली की पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, स्टेबिलिटी पताल में घुसी हुई है। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है, 11 number, number of possible structural isomer of C six H fourteen. C six H fourteen की अगर अपन बात करें तो इसकी डीयू निकाल कर देख लो दोस्तों, डीयू कितनी आएगी भला, सी सिक्स एच फोर्टीन में डीयू आपने देखी सिक्स प्लस वन, ठीक है, माइनस फोर्टीन बाई टू, इसका मतलब जीरो बटा सन्नाटा रहेगी, यानी कि कोई नहीं हो सकती। तो इसकी कितने टाइप एल्केन बना सकते हो, कितनी एल्केन बना सकते हो, अगर अपन बात करें C H four, C H four की कितनी एल्केन आइसोमर बना सकते हो, वन। सी टू एस सिक्स कितनी बना सकते हो, ओनली ऑन वन। फिर अगर अपन बात करें सी थ्री एच एट कितनी बना सकते हो दोस्तों, ओनली ऑन वन। ये एल्केन है यानी कि कितने आइसोमर बना सकते हो, वन ही बना सकते हो। सी फोर एच टेन कितनी बना सकते हो दोस्तों, टू। सी फाइव एच ट्वेल्व कितनी बना सकते हो दोस्तों, थ्री। सी सिक्स और एच फोर्टीन कितनी बना सकते हो दोस्तों, फाइव। यस नो, ठीक है, ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पे सिक्सटीन दे दिया, कितनी बना सकते हो दोस्तों, नाइन। सी एट और एच एटीन कितनी बना सकते हो दोस्तों, एटीन, ठीक है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया, नाइन एच ट्वेंटी कितनी बना सकते हो दोस्तों, थर्टी फाइव आइसोमर बना सकते हो। और टेन और एच ट्वेंटी टू कितनी बना सकते हो, सेवेंटी फाइव बना सकते हो दोस्तों। कितनी, सेवेंटी फाइव। ये कितना है, सेवेंटी फाइव है। कितनी है भला, सेवेंटी फाइव है, ठीक है। इसकी कितनी, थर्टी फाइव, तो इसकी कितनी बना सकते हैं दोस्तों, फाइव बना सकते हैं। आंसर अपना कौन सा आ जाएगा, फाइव। यस नो बना सकते हो अधिक जानकारी के लिए आप। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या पूछा गया है दोस्तों, आईयूपीएसी नेम है दोस्तों, तो वो चेन सेलेक्ट करेंगे जिसमें डबल बॉन्ड आ जाए और साथ में साथ में लंबी भी हो, one two three four, one two three four, ठीक है। अब सेम है तो वो चेन सेलेक्ट करेंगे जिसमें ज्यादा सब्स्टिट्यूएंट हो, ठीक है, ज्यादा सब्स्टिट्यूएंट हो, थ्री फोर, यानी कि ये ले लेते हैं तो आइसोप्रोपाइल ग्रुप बच जाता है, वन ही सब्स्टिट्यूएंट। अगर आप ये चेन सेलेक्ट कर लेते हो तो कितने सब्स्टिट्यूएंट बच गए, इथाइल और मिथाइल दो बच गए। तो इसका नाम क्या लिखोगे, two ethyl, two ethyl, three number पे मिथाइल, ब्यूट वन इन, इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर आ गया। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, थर्टीन नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। आईयूपीएसी नाम, मेन फंक्शन ग्रुप कौन सा है, कीटोन, वन टू थ्री फोर five. क्या नाम लिखोगे, फोर हाइड्रोक्सी, फोर हाइड्रोक्सी, देखो तो जरा कौन है, फोर हाइड्रोक्सी और पेंट टू ओन यूज करेंगे, कीटोन, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है, 14 नंबर सवाल, आईयूपीएसी नेम पूछा गया है, बिल्कुल आसान सा सवाल है दोस्तों। C S three, C H two O और यहाँ पे सी एच, इधर भी सी एस थ्री, उधर भी C S three, one two three. ये क्या है दोस्तों, छोटे वाले के साथ में ऑक्सीजन भेज देते हैं, तो क्या नाम लिखोगे, 2 नंबर पे इथोक्सी है, ठीक है। और कुल कितने कार्बन है, तीन, 3 कार्बन के लिए प्रोप, सिंगल बॉन्ड के लिए एन, तो देख लो two ethoxy, two ethoxy propane इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलो देखिएगा सवाल नंबर 15 क्या कर रहे हैं, करेक्ट स्टेटमेंट की बात हो रही है दोस्तों, ठीक है। क्या पूछा गया है, साइक्लोहेक्सेनोन क्या शो करता है दोस्तों, exhibit tautomerism, keto enol tautomerism show करता है क्या? यस करता है साहब। साइक्लोहेक्सेनोन की अगर अपन बात करें तो ये टोटोमेरिज्म शो करता है, अल्फा हाइड्रोजन इसके पास है, टोटोमेरिज्म शो करवा दो दोस्तों। कीटोफॉर्म किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, इनोल में, यस करता है साहब, सही बात है। फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, प्रोपीन शो जीआई, ना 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 गंदी बात हो गई दोस्तों, प्रोपीन जीआई शो नहीं करता। फिर अगर अपन बात करें तो number of structural isomer C three H nine N is three, structural isomer की बात हो रही है, कह रहा है 3, ना ये भी गलत बात हो गई। 1 2 3, इसका क्या बना दोगे, एन एस टू, ये एक तो ये एन प्रोपाइल बना दिया, दूसरा आप आइसो प्रोपाइल बना दोगे, फिर आप क्या बना दोगे दोस्तों, 2 डिग्री एमाइन बना दोगे, और फिर क्या बना दोगे, 3 डिग्री एमाइन का फॉर्मेशन कर दोगे। कितने हो गए दोस्तों, 4 हो गए, उसने कहा 3, नहीं यहाँ 4 आएगा इसलिए वो राइट होता। इसका मतलब कौन सा राइट है, ओनली ऑन ए राइट है, तो कौन सा आंसर, फोर्थ आंसर की ओर इशारा हुआ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो अपने को क्या दे रखा है, 16 नंबर, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन की बात करें तो सबसे ज्यादा कौन होता है दोस्तों, एरोमेटिक, एरोमेटिक, उसके बाद में कौन आता है, नॉन एरोमेटिक, और उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, एंटी लिस्टेबल होती है रूम टेम्परेचर पे। एरोमेटिक किसे बोलते हैं, साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, four N plus two pi electron को फॉलो करना चाहिए, वो क्या है दोस्तों, एरोमेटिक है, ठीक है। और एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक की बात करें, cyclic, planar, complete close conjugation, four N pi electron को फॉलो करता है तो वो एंटी है। अदरवाइज सारे के सारे क्या है, कुछ भी हो, नॉन साइक्लिक हो, साइक्लिक हो, एलिसाइक्लिक हो, नॉन प्लेनर हो, बस एनी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, अनकम्प्लीट कॉन्जुगेशन होगा, ठीक है, और नॉन प्लेनर होगा, एनी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, भेरू बाबा होता है दोस्तों, कुछ भी चढ़ा दो सब खा लेगा ये, इसका मतलब वो कौन होता है, नॉन एरोमेटिक। अपने मोर स्टेबल की बात हो रही है तो सबसे ज्यादा एरोमेटिक। एरोमेटिक ये कौन है, 4 पाई इलेक्ट्रॉन एंटी, ये कौन है, 6 पाई इलेक्ट्रॉन, कैसी है दोस्तों, एरोमेटिक। ये क्या है, नॉन एरोमेटिक, ये क्या है, एरोमेटिक, 2 पाई इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब एरोमेटिक। अब दो एरोमेटिक आ गई तो अब आप कैसे डिसाइड करोगे, जिसकी नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा बनेगी उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, ठीक है। इसकी साथ निभाना साथिया 7 बनेगी और इसकी कितनी बनेगी, 3 ही बनेगी, ठीक है। जिस रिंग के ऊपर जितने की रिंग है और उसके ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव हो तो वो उतने क्या बनाती हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करती हैं। तो ये भी क्या बनाएगी दोस्तों, फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाती हैं, ये सेवन बनाती हैं, लेकिन ये तो एंटी है इसलिए अपन इसकी बनाती नहीं है। ये क्या बनाएगी दोस्तों, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर यही रहेगी, इसमें क्या होगा, हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, इसकी सेवन बन जाएगी और इसकी थ्री बनेगी। <clears throat> तो कौन ज्यादा स्टेबल हो गया, सेकंड सेकंड सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे दिया, सेवनटीन नंबर सवाल क्या दे रखा है, following increase in increasing order of stability, ठीक है। तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर की बात हो रही है दोस्तों। अब आपको पता है एल्कीन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्टेबिलिटी किसके, number of alpha H increase, number of alpha increase, increase stability increase, यानी कि alpha increase, alpha H increase होंगे तो हाइपर कॉन्जुगेशन की स्ट्रक्चर इंक्रीज होगी, यानी कि total number of resonating structure due to hyper conjugation is equal to alpha H. जितने अल्फा एच ज्यादा होंगे उस एल्कीन की स्टेबिलिटी उतनी क्या मिलेगी, ज्यादा। अब देख सकते हैं दोस्तों किसके पास ज्यादा है, इसके पास अल्फा, इसके पास अल्फा, कितने हो गए दोस्तों, तीन, इसके पास है दो, इसके पास है, यानी कि तीन और दो पांच। इसकी अगर अपन बात करें तो देखो अल्फा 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 कितने हो गए दोस्तों, बारह अल्फा एच हो गए, बहुत बढ़िया, ठीक है। इसकी बात करें तो दोस्तों कितने हो गए, अल्फा एच कितने हैं, सिक्स है। इसकी बात करें तो अल्फा एच कितने हैं दोस्तों, नाइन है। तो जिसके पास नंबर ऑफ अल्फा एच ज्यादा, उसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा, उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा, तो इसका मतलब कौन सबसे ज्यादा, सेकंड। उसके बाद में बात करें तो कौन आ जाएगा, फोर्थ। उसके बाद में कौन आ जाएगा, थर्ड। उसके बाद में सबसे लिस्ट कौन सी हो गई, फर्स्ट वाली। तो कौन सा ऑर्डर आ जाएगा, वन फोर थ्री, यानी कि फर्स्ट, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, one four three one, second four three one, ठीक है, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या कह रहा है, इंडक्टिव इफेक्ट इन्वॉल्विंग, यानी कि displacement, displacement of, displacement of sigma bond electron is called inductive effect. Sigma bond के इलेक्ट्रॉनों के डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन के कारण क्या होता है दोस्तों, इंडक्टिव इफेक्ट होता है। यानी कि डिस्प्लेसमेंट किसको बोलते हैं, development of partially positive partially negative charge on carbon chain. ये किसके कारण आता है दोस्तों, पोलरिटी के कारण। और पोलरिटी किसके कारण आती है, ईएन में डिफरेंस के कारण। ईएन में डिफरेंस होगा तो ही पोलरिटी आएगी, अदरवाइज पोलरिटी नहीं आ सकती। इसका मतलब displacement of sigma bond electron. ये क्या कह रहा है, delocalisation of sigma bond electron. Delocalisation का मतलब क्या हो गया, कॉन्जुगेशन, ठीक है। उसमें भी क्या होता है, पाई बॉन्ड का कॉन्जुगेशन होता है। फिर अगर अपन बात करें इसमें सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड, यानी कि delocalisation of sigma bond electron, इसका मतलब हाइपर कॉन्जुगेशन की ओर इशारा हुआ। डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब ये क्या हो गया, रेजोनेंस, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन ना, पाई इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन इधर उधर नहीं होते साहब, ठीक है। पाई बॉन्ड तो या तो पूरा खिसकता है, अदरवाइज खिसकता ही नहीं है। इसका मतलब displacement of sigma bond electron क्या हो गया, इंडक्टिव इफेक्ट। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, सवाल पूछा गया है alkyl group has the maximum plus I effect. अब आपको पता है प्लस आई इफेक्ट तीन ही होते हैं, ओ नेगेटिव, उसके बाद में क्या आता है सीओ टू नेगेटिव, उसके बाद में आर।
आर में भी किसका सबसे ज्यादा, 3 डिग्री का, 2 डिग्री का, 1 डिग्री का, उसके बाद में सी एस थ्री का, उसके बाद में आइसोटोप का आ जाता है डी और एच। एच यानी कि हाइड्रोजन के लिए स्टैंडर्ड 0 माना जाता है, तो 3 डिग्री का सबसे ज्यादा रहेगा। नेक्स्ट इसी सवाल आगे सवाल की बात करें तो क्या दे रखा है, which is cyclo, cyclo alkane is the most stable. अब आपको पता है दोस्तों एल्केन की स्टेबिलिटी यानी कि cyclo alkane bond angle strain से देखते हैं। बॉन्ड एंगल स्ट्रेन जित-, जिसमें जितनी ज्यादा होगी इसका मतलब उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी। साइक्लोहेक्सेन मोर स्टेबल मानी जाती हैं क्योंकि वो चेयर फॉर्म में मिलती हैं। ये अपने दे दिया 3 मेंबर, ये अपने 4 मेंबर, ये अपने क्या दे दिया 5 मेंबर, और फिर साइक्लोहेक्सेन दे दी। तो साइक्लोहेक्सेन किस फॉर्म में मिलती हैं दोस्तों, चेयर फॉर्म में मिलती हैं। क्यों? क्योंकि इसमें बॉन्ड एंगल कितना हो जाता है, एक्सियल और इक्विटोरियल बॉन्ड यानी कि 109 डिग्री 28 मिनट, साढ़े एक सौ नौ डिग्री का रहता है, ठीक है। और हर कोई ये चाहता है कि उसका बॉन्ड एंगल कितना हो, स्टेबल हो, 109 डिग्री 28 मिनट, सबसे ज्यादा स्ट्रेन इसमें और सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी उसमें, तो cyclohexane is more stable. Next सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, सेक्शन डी इंटीजर के सवाल दे रखे हैं। क्या पूछा गया है, number of stereo isomer of given below is X, ठीक है। एक्स की बात करें तो देख लो अब इसमें यहाँ पे क्या है, कायरल है, कायरल है ना, ये सनम कायरल होती है, क्यों? क्योंकि ये फ्लिपिंग शो नहीं करती, नाइट्रोजन फ्लिपिंग शो करता है, ये डबल बॉन्ड जीआई शो करता है, ये कायरल है। एन इज इक्वल टू कितना आ गया, 3। सिमेट्रिकल या एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल है, इसका मतलब ऐसा ही लगा दो दोस्तों, क्या लगा दोगे, 2 की power 3 is equal to answer 8। ये तो आपका क्या हो गया एक्स। वाई की बात करें तो दोस्तों ये डबल बॉन्ड जीआई शो करता है, ये रिंग जीआई शो करती है। अब ये रिंग जीआई, ओ आई शो करती है, यानी कि without chiral carbon optically active compound. Atropic, atropic isomers बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, एट्रोपिक। बाईफिनाइल एलीन जो होती हैं वो ऑप्टिकली एक्टिव होती हैं, उसको क्या बोला जाता है, एट्रोपिक आइसोमर्स बोला जाता है। यानी कि रिंग है, दोनों रिंग है, रिंग के ऑर्थो के ऊपर बल्कि ग्रुप आ गया तो आस में आपस में क्या होगा, रिपल्शन होगा, ऑर्थो में बल्कि ग्रुप, बल्कि ग्रुप में रिपल्शन होगा, जिसके कारण रिंग क्या हो जाएगी, एक रिंग आउट ऑफ प्लेन हो जाएगी। तो एक खड़ी है दूसरी पड़ी है। अब इसमें पी एस सी एस देख लो, without chiral carbon optically active compound मिलेगा ये आपको। तो इसका मतलब एन इज इक्वल टू कितना आ गया दोस्तों, 2 आ गया। एक तो ये जी आई शो करती है और एक ये ओ आई शो करती है, एसिमेट्रिकल कंपाउंड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एस आई के लिए अगर अपन बात करें तो 2 के power 2 is equal to 4, तो 8 माइनस 4 is equal to क्या आ जाएगा दोस्तों, 4 आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कितना आंसर मिला, 4। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों कौन सा आ जाएगा, सेकंड नंबर सवाल। सेकंड नंबर क्या कहता है दोस्तों, टोटोमेरिज्म। कितने कमीने हैं जो टोटोमेरिज्म शो करते हैं, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, इसके पास है, इसके पास भी है अल्फा हाइड्रोजन, यहां से निकलेगा, मोर एसिडिक हाइड्रोजन पार्टिसिपेट करता है। ये देखो कीटो इनोल, ठीक है, ये कीटो इनोल भी बनाएगा, नाइट्रोसो ऑक्सीम भी बनाएगा, यानी कि इसका जो ये हाइड्रोजन है ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे और ये यहाँ पे, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म, एक साथ दो दो टोटोमेरिज्म, यानी कि दो दो टोटोमर्स हो गए। यहाँ पे डबल बॉन्ड एन और ओ एच, देखो ये नाइट्रोसो और ये ऑक्सीम, ये कीटो और ये इनोल, ठीक है, तो ये भी जी आई, अ, क्या नाम टोटोमेरिज्म शो करता है, ठीक है, तो तीनों शो करते हैं। इसके पास भी एच है, देखो एसिडिक हाइड्रोजन है sp3, ये नहीं करता, इसके हालात ऐसे हैं कि ये कुछ कर नहीं सकता, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। ये शो करता है। ये कौन सी है दोस्तों, इमीन, कौन सी है, इमीन। क्या बना देगा, इनामीन बना देगा। अल्फा हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन ये यहाँ पे और ये यहाँ पे, इनामीन, ठीक है, ये भी शो करता है। उसके बाद में इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसके पास ब्रिज हेड एटम पर present hydrogen does not participate in tautomerism because bridge head atom can not have planar structure. ये क्या नहीं हो सकती, समतलीय संरचना नहीं हो सकती, इसलिए इसका हाइड्रोजन पार्टिसिपेट नहीं करेगा, लेकिन ये तो करेगा, ये तो करेगा, तो ये भी करती है। इसकी बात करें तो ये क्या दे रखा है, इनोल फॉर्म दे रखा है, इसका मतलब ये क्या बन जाएगी, कीटो बन जाएगी। तो इसका मतलब कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात, कितने आंसर आ जाएगा, जीरो सेवन। यस करो। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़े नेक्स्ट सवाल की ओर। कौन सा सवाल है, थर्ड नंबर सवाल। ये क्या कर रहा है दोस्तों, total number of GI, GI आप बना के देख सकते हैं दोस्तों, इसके कितने बन जाएंगे, एट आइसोमर बनेंगे। एक बार तो आप क्या कर दो, सारे के सारों को वेज पर रख दो या डैश पर रख दो, एक ही बात है। एक बार ये बना दिया, दूसरी बार आप क्या कर दोगे दोस्तों, एक तो आपने क्या कर दिया, वे बाकी सारे को वेज पे रखा और एक को आपने डैश पे कर दिया, बहुत बढ़िया। फिर आपने क्या किया दोस्तों, कुछ ऐसा किया कि दो को डैश पे रख दिया, दो को डैश पे रख दिया और बाकी चार को क्या रखा आपने वेज पे। फिर आपने क्या किया दोस्तों, ऐसा कुछ किया कि यहाँ पे डैश डैश डैश, यहाँ पे एक छोड़ के डैश डैश डैश, ठीक है, यानी कि वेज बाकी सारे चार वेज पे रखे। फिर आपने क्या किया दोस्तों, कुछ ऐसा कर दिया, यानी कि इसको डैश डैश डैश, यहाँ पे डैश डैश डैश, ये चारों क्या रखे, वेज पे रखे। कहानी खत्म हो गई चारों वाली, ठीक है। अब क्या करते हैं दोस्तों, तीन को, तीन को तो डैश डैश पे रख दो, तीन को डैश डैश पे रख दो और तीन को क्या रख दो, वेज पे रख दो। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, छोड़ छाड़ के करो कि यहाँ पे डैश पे, यहाँ पे डैश पे, यहाँ पे वेज पे, यहाँ पे डैश पे, यहाँ पे वेज पे, यहाँ पे वेज पे। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, इधर उधर छोड़ छाड़ के करके देख लिया आपने। फिर क्या कर सकते हो दोस्तों, एक डैश पे, दूसरा वेज पे, एक ऊपर एक नीचे, एक नीचे दूसरा ऊपर। कितने हो गए गिन लो, one two three four five six seven eight, eight बन जाएंगे दोस्तों। कितने बनेंगे, एट। अब यहाँ पे कितने बनाए जा सकते हैं दोस्तों, दो ही बनाए जा सकते हैं, एक तो सिस और एक ट्रांस, दो बनाए जा सकते हैं। इसके कितने बनाए जा सकते हैं दोस्तों, एक बार तो तीनों के तीनों फ्रंट पे रखो, फिर इसको बैक साइड में ले जाओ, इन दोनों को फ्रंट पे रखो। कितने बनाए जा सकते हैं, चार बनाए जा सकते हैं। तो चार और दो छह। क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि eight minus two minus four, इसका मतलब दो आ गया, ठीक है, छह माइनस कर दो, जीरो दो आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो इसका आंसर की बात करें तो कितना आ जाएगा दोस्तों, ओवरऑल इसके एट कितने बने, इसके एट बनेंगे, इसके टू बनेंगे, इसके फोर बनेंगे, आंसर निकाल लो दोस्तों, कितना आ गया, दो, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, ये दे रखा है the number of isomers of the aromatic compound C seven H eight O. Aromatic compound का मतलब क्या हो गया दोस्तों, आपको एक तो बेंजीन बनानी बनानी है, एरोमेटिक अगले ने लिख के दे दिया C six H five, C six H five तो आपने काम में ले लिया। अब अपने पास कितने कार्बन बच गए, एक कार्बन बच गया, और कितने हाइड्रोजन बच गए दोस्तों, तीन हाइड्रोजन बच गए, एक ऑक्सीजन बच गया। इसका मतलब अपन ऐसे कर सकते हैं, ये क्या हो गया, अल्कोहल, क्या हो गया, अल्कोहल। इस अल्कोहल का अपन क्या बना सकते हैं दोस्तों, आपने पढ़ा है alcohol and ether are F G I, yes yes. उसके बाद में आपने पढ़ा है कि alcohol and phenol are F G I, क्या बना सकते हो दोस्तों, सी एस थ्री, ठीक है। आप सी एस थ्री की आप पोजीशन चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये क्या लगा दिया आपने, मेटा पोजीशन पे मेटा क्रीसोल, ये क्या लगा दिया दोस्तों, पेरा क्रीसोल, यानी कि क्रीसोल बोलते हैं इसको, OH आ जाए, यानी कि ये आपने लगा दिया कि यहाँ पे OH है और यहाँ पे सी एस थ्री है, इसका मतलब ortho meta para, ortho meta para तीनों बन जाएंगे। तो एक दो तीन चार पांच, तो कितना आंसर आ जाएगा, पांच आंसर आ जाएगा, यस नो। नेक्स्ट इसी कड़ी में बात करें तो अपने को क्या दे दिया दोस्तों, ये अपने को दे रखा है लास्ट सवाल, ये दे रखा है सी एल टू एक्सेस में रिएक्शन करवानी है, मोनोक्लोरिनेशन करवा दो दोस्तों। इसमें कितने टाइप के कार्बन एंड हाइड्रोजन प्रेजेंट है, one degree, three degree, two degree, two degree, two degree, two degree, two degree. तो ये दोनों और ये दोनों सेम है, इसका मतलब वन टू थ्री फोर फाइव बना सकते हो। यहां से निकाल दो सी एल, दूसरा आप क्या बना दोगे दोस्तों, यहाँ पे लगा दो सी एल, फिर आप क्या कर दोगे दोस्तों, यहाँ पे लगा दो सी एल, फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे लगा दो सी एल, फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे लगा दो सी एल, ठीक है। कितने बन गए दोस्तों, फाइव बन गए। ये जी आई शो करता है, नहीं करता। ये जी आई शो करता है, नहीं करता। ये जी आई शो करता है, जी हाँ, सिस और ट्रांस बना देगा, ठीक है, दो जी आई करेगा। ये भी सिस और ट्रांस, ये भी सिस और ट्रांस, तो कितने हो गए, छह और दो आठ। कितना आंसर आ जाएगा, आठ आंसर आ जाएगा। यस कनो। ये था दोस्तों अपने पेपर सॉल्यूशन, ठीक है। उम्मीद है मस्त किया होगा, ठीक है। तो मस्त रहें, स्वस्थ रहें, पढ़ते रहें, ठीक है। चलो, all the best, good luck.